नमस्कार। वैसे मजदूर जो घर आना चाहते हैं उनके लिए पंजीकरण करना अनिवार्य हो गया है। तो आज हम इसी पंजीकरण के बारे में बताएंगे। तो आपको इस पंजीकरण का साइट पर जाने के लिए सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से भी जा सकते हैं या आप झारखंड प्रवासी डॉट इन पर भी जा सकते हैं। तो आइए एक एक कर पूरी जानकारी देते हैं।
हैं।
सबसे पहले आपको इस तरह का पेज खुलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे यस पर टिक करना है, मैं झारखंड जाना चाहता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना होगा। आपका जो मोबाइल नंबर होगा वही मोबाइल नंबर दे जो कि उस पर फ़ोन लग सके, आपको सूचना प्राप्त हो सके। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद आपका नाम जो भी होगा वो नाम डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे उम्र डालना होगा। आपकी जो भी उम्र आधार कार्ड में होती होगी वही उम्र डालें। उसके बाद आपको लिंग सेलेक्ट करना है, पुरुष हैं या महिला हैं। उसके बाद आप मजदूर हैं या विद्यार्थी हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे राज्य सेलेक्ट करना होगा, जहाँ पे आप रह रहे हैं उस राज्य को सेलेक्ट करें। आप जिस राज्य में रह रहे हैं वो किस डिस्ट्रिक्ट में आता है उसको भी सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप किस शहर या थाना में रहते हैं उसको चिन्हित करें, स्थान चिन्हित करें जहाँ पे आप रहते हो। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना होगा। आपका यहाँ पे परिवार के सदस्यों का नाम भी डालना होगा। आपका जो भी परिवार के सदस्य होंगे उनमें नाम डालें, उनका लिंक को डालें। उसके बाद संबंध डालें, आपके पिताजी हैं या माताजी हैं या भाई हैं, उनका मोबाइल नंबर भी आपको यहाँ डालना होगा। आपको इन सारी प्रक्रिया करने के बाद आप महिला हैं तो गर्भवती हैं या नहीं है उसका भी टिक करना होगा। उसके बाद आपको यस करना होगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं परिवार का पूरा विवरण देना है। उसके बाद आप झारखंड का पता दें, जिस जिला के आप हैं, पलामू के हैं तो पलामू डालें, गढ़वा के हैं गढ़वा डालें, रांची के हैं तो रांची डालें। उसके बाद आप किस प्रखंड में आते हैं, उसके बाद आपको ग्राम पंचायत भी सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपका जो गांव होगा उस गांव को भी डालना होगा। उसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से पेज खुलेगा। आप झारखंड में संबंधित व्यक्ति का विवरण देना होगा। उसके बाद उनका संपर्क नंबर भी देना होगा। उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करें। इन सारी प्रक्रिया को करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करना होगा। मैं स्वीकार करता हूँ, झारखंड जाने के लिए घोषणा करना होगा। आशा करता हूँ कि आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। आज के लिए बस इतना ही।